मेहर एक हजार की आबादी वाले ग्राम पंचायत पंचनपुर के नया खेरे बस्ती में एक किलोमीटर की सड़क आज तक नहीं बन पाई जान चोके में डाल कर स्कूल जाते हैं नौनिहाल बच्चे साल भरतों ग्रामिन लोग जैसे तैसे अपना जीवन चला लेते हैं लेकिन बारिश के सीजन में सबसे ज्यादा मुसीबत उठानी पड़ती है ग्रामिनों को रोज मर्रा के जिन्दकी जीने के लिए पुराना खेरे जाना पड़ता है बरसात में और विक्राल समस्या खड़ी हो जाती है जहां किचर पानी पार करके ग्रामिनों को जाना पड़ता है आधनबाडी और शास्की स्कूली में जाने वाले नो निहाल बच्चों को तो और ज्यादा विकराल समस्याएं का सामना करना पड़ता है प्रभावित गाव के लोगों ने सडक मार्ग बनाने के संबंद में जहां अधिकारियों से कई बार आवेदन देकर निवेदन किया वहीं क्षेत्रिय विदायक सांसद से भी कई बार गुहार लगाई लेकिन ग्रामिनों को आश्वासन के अलावा कुछ नहीं मिला ग्रामिनों की समस्या को सुनने के लिए कोई भी तयार नहीं है आवागमन की समस्या की चलते प्रभावित गावों में शासन की कल्यान कारी योजनाई कलाव भी ग्रामिनों को नहीं मिल पा रहा है परिशान ग्रामिन गाउं से पलायन कर शहरी क्षेत्रों के ओर जा रहे हैं सतना से संबादा तभी मुल सिंख की रिपोर्ट बनाते हैं उसमें भी परेशानी करते हैं कि एथे हमारे बाप की पर पार्टि ये मुरुम नहीं टालने देंगे ख दो ऐसे कमली तो चलने दो बच्चों को इनसान को को जानबर को जो भी निफलता है उसके लिए पर यहां ना मुम्कीन है को यह कोई सुनता नहीं है आमीरों की सरकीर है आप अपना नाम हमारा नाम है विजय कुमार भी पार्टिंग